फ्रेंड्स कैसे हैं आप लोग? उमीद करता हूँ आप लोग की पढ़ाई बहुत बढ़िया से चल रहा होगा आज हम क्लास एट का चेप्टर फोर डिसकस करेंगे इस वीडियो में हम उसके चेप्टर्स के पार्ट डिस्प्लेस्मेंट रियक्शन को कवर करेंगे इससे पहले वाले वीडियो में हमने और भी चेप्टर्स के पार्ट फोर कवर किया है तो जिन बच्चों ने उस वीडियो को नहीं देखा है वो जो है हमारा चैनल है NCRT Solution दीपक Academy करके उसमें जाकर के वहाँ से देख सकते हैं और जिन बच्चों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा ताकि वीडियो टैमली आप लोगों को मिलता रहे और आप लोगों की प्रहाई टैमली होता रहे दीपक Academy में आप लोगों का श्वागत है तो अब हम स्टार्ट करते हैं डिस्प्लेस्मेंट रियक्शन आप लोगों के चैप्टर में एक एक्टिविटी दिया है एक्टिविटी है आपका 4.8 मैंने पहले ही फीगर बना लिया है ताकि टैम बचेगा अब इसमें एक बर जो मैं बुक में आपके दिया है उससे रिडाउट कर देता हूँ फिर मैं आपको पुरा इसका प्रोसेस समझा दूँगा कि डिस्प्लेस्मेंट रियक्शन एक्शली होता क्या है पहले तो मैं इसका डिफिनिशन बता देता हूँ मतला एक एलिमेंट जो है दूसरे एलिमेंट को जो है कमपाउंड में डिस्प्लेस करता है जैसे चुकी डिफिनिशन मैंने बताया तो एक बार इसका इसका इक्जांपल भी हम लोग देख लेते हैं जैसे यह कापर सलफेट है प्लस जिंक है तो इसका रियक्शन होगा तो यह हो जाएगा जिंक सलफेट प्लस कापर तो यहाँ पर आप लोग देखिए यह जो है कापर सलफेट है और यहाँ पर जिंक है तो यहां से यह copper जो है रिप्लेस हो गया है यहां पे और यह zinc जो है इसमें जो है आड हो गया है यह जो है यह यहां पे आड हो गया है तो यह रिप्लेस किया है मतलग कि यहां से copper को zinc ने रिप्लेस कर दिया तो यह जो है रिप्लेस कर दिया या डिस्प्लेस कर दिया तो यह this इसी कर दिस्प्लेस्मेंट इसी करने बोले हैं। जैसे जीन्क भीजटर करेगा एक जबीष चाहिए ज्यादा है। बहुति जबीषम 안ब्स्वा Алव पिररागो बावन से आपते नहीं करेंगें। तो पहले आई थिंक यह अपनों का किलियर हो गया होगा definition कि it is a chemical reaction in which one element replaces another element in a compound, जैसे यह compound है तो इसमें एक element ज़े दूसरे element को replace कर दिया, तो इसी को हम replacement reaction बोलते हैं। अब activity को एक बार जो है देख लेते हैं, recall the activity of the reaction between copper sulphate and iron that you performed in class 7th, class 7th में आप लोगों ने perform किया हैं लेकिन यहां भी एक बार हम दो देख लेंगे, let us observe some more reaction that kind, take a 100 ml beaker and label them A, B, C, D and E, जैसे कि हमने 100 ml का बीकर लिया, उसमें हमने label कर दिया A, B, C, D and E, take about 50 ml of water in each beaker, each beaker, dissolve in each beaker में हमें 50 ml of water हमने ले लिया, ठीक है, सब में 50 ml water ले लिया, dissolve in each beaker, a teaspoon of each substances as indicated in figure 4.6 A, तो यहां पे आपको दिया गया है, यहां पे copper sulphate डालना है, इसमें भी बी में copper sulphate डालना है, इसमें भी zinc sulphate इसमें डालना है, इसमें ferrous sulphate और इसमें zinc sulphate डालना है, ठीक है, और यह डालने के बाद जो है, इसमें granules, A में जो है आपको zinc के granules डालने हैं, विकर A में, और B में आपको iron nail डालना है, और C में आपको copper turning, turning क्या होते हैं, इसमाल पीसेज जो है, copper के होते हैं, उनको turning बोलते हैं, D में भी आपको copper turning डालना है, और E में आपको iron nail डालना है, तो what changes do you observe in the various beaker, अब इस beaker में क्या changes आएंगे, you have read that one metal displaces another metal from its compound in aqueous solution, जैसा कि हम लोग अभी जो है, डिसकस कर चुके हैं, इन बीकर A, zinc replaces copper from copper sulphate, that's why the blue color of copper sulphate disappear, तो अभी हम एक एक जो है, इसका examples देखेंगे, जैसे कि अभी हम बीकर A को लेते हैं, बीकर A में क्या होगा, बीकर A में जैसा कि हमने copper sulphate का solution लिया है, और इसमें हमने zinc के granules को डाल दिया है, ठीक है, तो इसमें जो है displacement reaction होगा, zinc जो है copper को replace करेगा, तो यहां से यह ZnSO4 और प्लस copper यहां पे बनेगा, तो zinc is more reactive than copper, यहां पे zinc is more reactive than copper, that's why zinc has replaced copper, तो यह बीकर A का यह आपका equation होगा, यह reaction होगा, अब हम बीकर B को देखते हैं, कि बीकर B में क्या chemical reaction होगा, displacement, जो है, बीकर B में भी हमने copper sulphate डाला है, और इसमें iron nails हमने डाला है, तो iron का आपका यह formula हो जाएगा FE, तो इससे आपका यहां पे बनेगा, FE SO4 प्लस यहां पे copper, तो यह ferrous sulphate यहां पे बनेगा, और copper रिलीज हो जाएगा, तो यहां पे भी जो हम देख रहे हैं, कि ferrous copper को displace कर रहा है, तो यहां पे iron is more reactive than copper, copper, यह iron जो है, इस copper से ज्यादा reactive है, इसलिए यहां पे बांड हो गया, फिर यह sulphate के शाथ तो यह ferrous sulphate बन गया, और copper यहां पे रिलीज हो गया, अब हम C, बीकर C को देखते हैं, कि बीकर C में क्या होगा, बीकर C में यह है, जेडेन, SO4, और C में हम copper के turning को डालते हैं, तो यहां पे क्या होगा, यहां पे no reaction होगा, इसमें no reaction होगा, और बीकर D में देखते हैं, यहां पे Fe, SO4, प्लस इसमें copper की हमने turning इसमें डाला है, तो इसमें भी no reaction होगा, और E में देख लेते हैं, बीकर E में, जेडेन, SO4, प्लस इसमें आपने iron nails डाला है, तो Fe, इसमें भी no change होगा, अब आप लोगों के दिमाग में यह question हो रहा होगा, कि सब में तो A और B में तो changing हुआ, इसमें क्यों change नहीं हो रहा है, तो जैसा कि मैंने बताया, कि अगर replace जो करने वाला element है, वो जो है, जो replace हो रहा है, उससे अगर more reactive होगा, तभी जो है वो replace होगा, otherwise नहीं होगा, तो यहाँ पे copper zinc से less reactive है, इसलिए इसको replace नहीं कर पाएगा, similarly, यहाँ पे copper जो है, यह Fe iron से कम reactive है, इसलिए यह replace नहीं करेगा, इसलिए इसमें कोई changes नहीं होगा, और यहाँ पे same Fe zinc से less reactive है, इसलिए यहाँ पे भी कोई change नहीं होगा, तो यह आपके जो beakers हैं, इसमें कोई, यह जो है तीनो हैं, इसमें no change होगा, displacement reaction अब आप लोगों को I think clear समझ में आ गया होगा, कि what is displacement reaction और उसका condition क्या है, compound को तभी कोई element उसको replace कर पाएगा, जब उस compound में element से more reactive होगा, अगर more reactive नहीं होगा, तो यह displacement reaction नहीं होगा, I think यह अभी आप लोगों को clear हो गया होगा, तो इस video में हम इतना ही cover करेंगे, आगे वाले video में हम देखेंगे, uses of metal and non-metal, तो जिन बच्चों ने channel को subscribe नहीं किया है, वो channel को subscribe कर लिजिएगा, ताकि video timely आप लोगों को मिलता रहेगा, और आप लोग अपने पढ़ाई timely कर पाएंगे, इस chapter के notes जो है, हमने अपने site www.fullexpand.com .com में upload कर दिया है, उसमें जब आप लोग जाएंगे, तो left side में levels होंगे, वहाँ पे उस level में N-C-E-R-T solution class 8 करके जो है, इसमें जब आप इसको open करेंगे, तो उसमें आप लोगों को notes मिल जाएगा, इस video में हम इतना ही discuss करेंगे, thank you.